हमारे साथ खास खास मेहमान हैं। तो हमारे साथ हैं Pankaj Tripathi, Tigmanshu Dhulia, Vishal Mishra. कोई भी तारुफ का मोहताज नहीं है, लेकिन ये ऐसे दिग्गज हैं जो हमें इस पूरे कार्यक्रम को एक तरह से आगे ले जाएंगे और समझाएंगे अपनी journey से और अपने अनुभव से, अपने विचारों से। तो पंकज जी, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत लोग आपको सुनना चाहते हैं, आ, समझना चाहते हैं, आपके अभिनय से बहुत प्रभावित होते हैं। तो आ, आप यहाँ पे शूटिंग भी कर रहे हैं।
जी जी, धन्यवाद।
हाँ, थोड़ा सा ज़रा बताइए, जो आपकी journey रही है गैंग्स ऑफ वासेपुर, मिर्ज़ापुर, अब कैसे आप देखते हैं उत्तर प्रदेश और फिल्मों की इस जुड़ाव को?
क्योंकि गैंग्स ऑफ वासेपुर और मिर्ज़ापुर दोनों UP में ही शूट हुई है, बनारस में। और हाँ, बनारस, Lucknow, चंदौली, मिर्ज़ापुर, वहाँ चुनार, तो हम यहीं पे शूट किए हैं। बनारस में रहते थे, वासेपुर में टिशू सर भी हमारे साथ थे, एक्टिंग कर रहे थे। तो बनारस में एक हमें मिश्रा जी का वैष्णो भोजनालय मिल गया था, याद है आपको, अदरक और <laughs> मिर्ची वाली। तो उसमें वैष्णो भोजनालय में निरामिष भोजन बिना लहसुन प्याज के।
जी।
तो हम दादा को ले जाते थे नीचे बेसमेंट में, नमस्ते उपाध्याय जी, और खिलाते थे खाना। तो सर्दियों का मौसम था वासेपुर के टाइम। तो मेरा जुड़ाव यही है कि मैं Lucknow में और बनारस में लगभग अपने कैरियर की आधी नहीं तो कम से कम बारह फिल्में तो कर चुका हूँ यहीं पे। बरेली की बर्फ़ी, गुंजन सक्सेना, अभी अटल चल रही है Lucknow में इस वक्त, और मिर्ज़ापुर, गैंग्स ऑफ वासेपुर, धर्म, बहुत सारी फिल्में किए हैं। तो तब से दो हज़ार सात से मैं कर रहा हूँ। तो बिगनिंग में दो हज़ार पाँच, छः, सात में उतनी shooting-friendly माहौल नहीं था, बहुत भीड़ आ जाए, कंट्रोल करना मुश्किल, लेकिन अभी बहुत बदल गया है। अब आप जब जाइए तो Lucknow में तीन यूनिट है इस वक्त, हमारे संग संग और दो यूनिट काम कर रही है।
अच्छा।
बनारस में भी कोई ना कोई यूनिट होगी। पिछली बार हम यहाँ कर रहे थे तो टिसुदा का चल रहा था इलाहाबाद में। तो अब काफ़ी अच्छा माहौल है, यहाँ बहुत आते हैं, बहुत इक्विपमेंट हो गए हैं।
हम्म।
इवन लोग वैनिटी वैन, जनरेटर सब यहाँ के आ रहे हैं। हमें एक सीन में पाँच छः सौ क्राउड की ज़रूरत थी कल परसों। यहाँ के लोग थे और बड़े ट्रेंड और ऑर्गेनाइज्ड क्राउड थे, सब एक बार में समझ जा रहे थे कि करना क्या है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, सरकार का सपना रहा है जो एक फिल्म सिटी बनाने का। तिग्मांशु जी, आपका, क्योंकि आप एनएसडी इलाहाबाद से रहे हैं, थोड़ा आप भी हमें समझाइए जो उत्तर प्रदेश का प्रभाव रहा है फिल्मों में, या जो journey है एक आम दर्शक को जो अलग है इस प्रदेश से, और आपके जो अनुभव रहे हैं।
आपने दो तीन सवाल एक साथ, सवालों की एक मुट्ठी सी बना दी।
Uttar Pradesh का अब देखिए मैं थोड़ा बता दूँ, विकीपीडिया में तो है ही, मेरी पैदाइश पढ़ाई लिखाई सब इलाहाबाद की। मैं वैसे उत्तराखंड का हूँ, लेकिन उत्तराखंड तो 2000 में बना, उस वक्त तो उत्तर प्रदेश में ही था। तो क्योंकि पिताजी वकालत करते थे, उन्होंने उन्होंने भी B A M A L L B सब इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से किया, तो प्रैक्टिस करने के लिए इलाहाबाद हाई कोर्ट ही आया, <clears throat> फिर वो वहाँ के जज भी बने। तो मेरी पैदाइश इलाहाबाद में हुई है। तो मैं बोलता हूँ कि मैं खून से उत्तराखंडी हूँ, तेवर से इलाहाबादी हूँ। <laughs> तो और जैसा शहर है इलाहाबाद, वैसा नायाब शहर मुझे नहीं लगता पूरे हिंदुस्तान में दूसरा कोई होगा, कोई शहर नहीं हो सकता। नोबडी, कोई कंपेयर ही नहीं कर सकता कि हमारा शहर इलाहाबाद, क्योंकि वो कुछ और चीज़ थी। वहाँ पे जिस तरह का कल्चरल और पॉलिटिकल लिटरेचर, इन सब चीज़ का जो एनवायरनमेंट था, वो किसी और शहर में नहीं है, वो हो ही नहीं सकता। और मैं बोलता हूँ, लोग कहते हैं गंगा जमनी तहजीब, मैं कहता हूँ गंगा जमनी और टेम्स, मतलब इंग्लैंड में जो वो तीनों का संगम है इलाहाबाद। जैसे Lucknow में नवाबी एक पूरा एक माहौल है, इलाहाबाद में क्योंकि अंग्रेज़ों का बहुत ज़्यादा उनका सब कुछ था, हाई कोर्ट्स थे, पुलिस हेडक्वार्टर था, एजी ऑफिस था, सब कुछ था, तो वहाँ पे कॉलोनियल इन्फ्लुएंस इलाहाबाद में सबसे ज़्यादा है बाकी और किसी शहर से। एक दिन के लिए तो इलाहाबाद हिंदुस्तान की कैपिटल भी रहा है। तो बहुत बढ़िया मिक्स था, मैं उसी मिक्स, उसी कल्चर से निकला हुआ हूँ, एक नमूना। तो अब जो भी कंट्रीब्यूशन है, देखिए कहने को तो फिल्मों में कंट्रीब्यूशन अगर अब क्योंकि आप ये समारोह है और बोलना पड़ेगा तो बोल रहा हूँ मैं, लेकिन सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन अगर किन्हीं का फिल्मों में है तो वो एक्चुअली एक बंगाल से है, पंजाब से है, यहाँ के लोग ज़्यादा हैं।
जी।
लेकिन ऐसा नहीं कि उत्तर प्रदेश का नहीं, उत्तर प्रदेश का भी बहुत है। जो वो अगर मैं थोड़ा सा एकेडमिक बातें करूँ थोड़ी बोरियत भी हो जाएगी, लेकिन जो जो चेंज आया है, जो सब कुछ हुआ है, वो करनी भी चाहिए। फिल्मी बातों के अलावा लोगों को लगता है फिल्मी लोग पढ़े लिखे नहीं होते। <clears throat> तो वो एक्चुअली हुआ सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब 1939 में शुरू हुई, 1945 में खत्म हुई। सेकेंड वर्ल्ड वॉर दो हिस्सों में अगर देखा जाए तो इनिशियल सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जो पीरियड था वो हिंदुस्तान के लोगों के लिए, जो लोग बिजनेस कर रहे थे फैक्ट्री में, उनके लिए बहुत अच्छा था, बिकॉज प्रोडक्शन बहुत चाहिए था चीज़ों के लिए। जो लड़ाई पहले जो Europe was a stage, Europe and Africa जहाँ पे, बाद में साउथ ईस्ट एशिया में जब जापान की एंट्री हुई तो इधर हुआ। तो जो पहला स्टेज था तो उस वक्त इंडिया वाज थ्राइविंग, फैक्ट्रियाँ खुल गई थी, मैन्युफैक्चर हो रहे थे कपड़े, ये सब, फूड ग्रेन, एवरीथिंग। उसके बाद जब लड़ाई बर्मा इधर इंग्लैंड ने हारी, जब सिंगापुर और बर्मा हारा इंग्लैंड ने, और साउथ ईस्ट एशिया में जापान की एंट्री हुई, तब यहाँ पे त्राहिमाम त्राहिमाम हो गया पूरा। फूड ग्रेन वाज, चर्चिल ने बोला, और बंगाल फेमिन हुआ। बंगाल में सिर्फ बंगाल ही नहीं, entire Bihar and eastern UP was affected by that.
सब खाना, it was a man made famine.
हम्म।
But अब वो देखिए उस, उस नेचुरल एक ऐसी नेसेसिटी थी, हुआ क्या, दैट वाज द टाइम जब सबसे ज़्यादा माइग्रेशन हुआ।
हम्म।
गिने चुने बड़े शहर होते थे हिंदुस्तान में उस वक्त, मद्रास, कलकत्ता, दिल्ली, बम्बई। अभी जैसा तो है नहीं, स्मार्ट सिटीज़ हैं ये, तब तो ऐसा कुछ नहीं था। तो बहुत लोग उधर से बम्बई आए।
हम्म।
जो भी इस वक्त आपको, अरे UP के हो लेकिन हमारे तो दादाजी आ गए थे, कब आए थे अगर आप पूछे तो that was the period when his grandfather came, जो उस वक्त टैक्सी चला रहा है बॉम्बे में।
हम्म।
That was the time when they all came.
हम्म।
और वो लोग फिल्म इंडस्ट्री में भी, अब फिल्म इंडस्ट्री उस वक्त नई नई तो सी तो थी, तो कोई स्किल्ड लेबर की जरूरत नहीं थी उस वक्त, और आज भी नहीं, अनस्किल्ड लेबर बहुत है हमारी इंडस्ट्री में।
हम्म।
तो लोगों का बहुत और, और दैट वाज द टाइम जब एक फिल्मों में भी एक चेंज आ रहा था।
हम्म।
पहले जो संतों के नाम पे, क्योंकि जैसी मूक फिल्में आई, साइलेंट फिल्मों का दौर खत्म हुआ और music came into the film industry, that was the time जब सबसे ज़्यादा संतों पे फिल्में बनी। संत तुकाराम, संत कबीर, संत हरिदास, इन सब पे फिल्में बनी बिकॉज उनके भजनों में म्यूजिक था।
हम्म।
बाद में जब एक फोर्टीज़ का दौर टाइम चला, quit India movement, that was the time जो आज का माहौल है तब भी था, एक थोड़ा सा माहौल ठीक नहीं था हिंदुस्तान में।
हम्म।
तब सब लोगों ने अपने रूटेड चंद चंद्रगुप्त मौर्य हिस्टोरिकल्स बनने लगे। लेकिन जब ये पीरियड आया और जब माइग्रेशन हुआ, दैट वाज द टाइम जब ड्रामा, सोशल ड्रामा का टाइम आया।
हम्म। हम्म।
और फिर UP से राइटर्स आए,
हम्म।
अख्तरुल ईमान, वजाहत मिर्जा आपके सीतापुर के, पंडित मुखराम शर्मा जिन्होंने बी आर चोपड़ा की इतनी सारी फिल्में लिखी। दैट वाज द चेंज. और लैंग्वेज जो उस वक्त पहले थोड़ी रीजनल थी, सडनली एक लैंग्वेज जो हिंदी सिनेमा ने दी, जिसका कंट्रीब्यूशन उत्तर प्रदेश का बहुत है, वही है हिंदुस्तानी। और फिर वो गानों में म्यूजिक के बैठे हैं, जो हिंदुस्तान में जो लोगों को हिंदी समझते हैं, चाहे वो मणिपुर हो चाहे कन्याकुमारी हो, सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन हिंदी फिल्म म्यूजिक का है वो।
हम्म। हम्म।
तो ये कंट्रीब्यूशन UP का डेफिनेटली रहा है।
बहुत बहुत बखूबी तरीके से आपने समझाया, बिल्कुल मास्टर क्लास ले लिया आपने। अ, विशाल, विशाल, आपने जो ऑस्कर अवार्ड विनिंग गाना है, अ, नाटो नाटो का हिंदी वर्जन गाया नाचो नाचो, अ, और ब-, जो आपसे बात कर रहे थे हम इस कार्यक्रम में मिलने से पहले, आपका, क्योंकि आप उन्नाव से हैं और लखनऊ में आपने पढ़ाई अपनी की है, ज़रा आप बताइए अपनी जर्नी के बारे में दर्शकों को।
जी। पहले तो मैं सादर प्रणाम कहता हूँ यहाँ पर मौजूद जितने भी लोग हैं, और, अ, इस शो के माध्यम से वापस उत्तर प्रदेश की इस पावन धरती पे आने का मौका मिला। मुझे लगता है कि इससे मैं इतना ज्ञानी तो नहीं हूँ सर के जितना, लेकिन इतना जानता हूँ कि इस धरती का कंट्रीब्यूशन फिल्म इंडस्ट्री में, क्योंकि हम भी एक छोटा सा हिस्सा हैं, मेरी ज़िंदगी में कल्चरली, एकेडमिकली, म्यूजिकली जितने भी अध्याय हैं मेरे जीवन के, उस हर अध्याय में उत्तर प्रदेश छपा हुआ है।
और चाहे वो गाने बनाने का ढंग हो, बात करने का ढंग हो, उर्दू हो, हिंदी हो, अवधी हो, भोजपुरी हो, या फिर किस तरह के गाने होंगे, किस तरह की बोलचाल होगी, होली होगी तो किस तरह के गाने गाएंगे, ये माहौल बचपन से मुझे लगता है एक बेसिक लेवल पे उत्तर प्रदेश के हर बच्चे को या बिहार के हर बच्चे को कल्चरली कहीं ना कहीं सिखाया जाता है। जैसे बिहार में छठ होती है, उत्तर प्रदेश में होली गाई जाती है, अलग-अलग समारोह पे बुलौवा होता है, जन्मदिन होता है तो बुलौवे होते हैं, औरतें मिलकर लोकगीत गाती हैं, जिनका पता नहीं कितना प्राचीन कनेक्शन है। अगर आप देखें फिल्मी म्यूज़िक में चलता चला आ रहा है।
हम्म, हम्म,
तो उस तरीके का कुछ माहौल था। हम उन्नाव में थे, फिर यहाँ आए।
हम्म, हम्म,
आज हम जिस प्रांगण में बैठे हैं, इस प्रांगण का भी बहुत बड़ा हाथ है। यहाँ पर भी बहुत धक्के खाए हमने लाइनें लगा के। पर I owe everything to Uttar Pradesh. मुझे ऐसा लगता है कि इस जैसी पावन धरती, जहाँ पर स्वयं श्री राम हो, जहाँ पर नौशाद हो, जहाँ पर हिंदी लोग, हिंदी लिखने वाले ऐसे उर्दू के शायर कृष्ण बिहारी नूर हो, जहाँ पे खुमार बाराबंकवी हो, जहाँ पे वसीम बरेलवी हो, मुझे लगता है इस धरती को जितना नमन किया जाए उतना कम है।
हम्म, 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 हम्म।
मजरूह सुल्तानपुरी
बहुत खूब,
मजरूह सुल्तानपुरी हो,
बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत खूब।
शकील बदायूनी है,
पंकज जी।
शकील बदायूनी हो, कैफी आजमी हो, जावेद अख्तर साहब हो, जानिसार अख्तर हो।
बिल्कुल, ये गोष्ठी हमारी <laughs>
राही मासूम रजा को क्यों छोड़ रहे हैं?
नहीं, राही मासूम रजा फिल्मों में बहुत लेट आए, बहुत लेट आए।
वो हाँ हाँ
लेट है, सही बात।
प- बिल्कुल।
नहीं, आज उनका चर्च चर्चा चल रहा था।
मा, माइक अपने पास रख के बात करेगा। पंकज जी, अब आपसे, आप अपनी फिल्म की एक शूट, अटल जी पे फिल्म बन रही है, थोड़ा उसके बारे में बता दीजिए।
हेलो हेलो।
मुझे बार बार, बार सवाल आ रहे हैं कि उस पर ज़रा ज़रूर पूछ लो। क्या अनुभव, कैसा फील करें? एक तो आपका स्टिल देखा है, बिल्कुल आप बिल्कुल वैसे ही लग रहे हैं।
हाँ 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 हाँ, ये अच्छा बना है।
क्या आ, आ, <laughs>
हाँ, मैं बड़ी जिम्मेदारी है और अभी तक तो अच्छा ही लग रहा है अ, करते हुए।
जी। हम्म।
रवि जाधव जी डायरेक्टर हैं, अ, वो लेखक भी हैं, तो हम लोग पूरी ईमानदारी से और परिश्रम से कर रहे हैं, अ, ये जानते हुए कि चुनौती बड़ी है।
हम्म।
इनका व्यक्तित्व तो बहुत बड़ा है और उसको एक दो घंटे के फिल्म में समेटना भी अपने आप में बहुत कठिन और चुनौतीपूर्ण काम है। पर हम लोग प्रयास हैं कि अ, उसको ठीक ठाक से निभा लें।
हम्म।
चूँकि अभी मेकिंग के प्रोसेस में है तो बहुत ज़्यादा बोलना भी उचित नहीं है।
हाँ, नहीं नहीं, मैं तो आप ही के बारे में पूछ रही हूँ। क्या आप एक किरदार में ऐसे घुस जाते हैं कि समझ ही नहीं आता कि ये Pankaj Tripathi हैं, मतलब आप वही किरदार बिल्कुल असलियत में लगने लगते हैं।
हाँ। जी जी।
तो इसमें क्या क्या चेंज, क्या क्या बदलाव आप लाते हैं, क्या सोच कर एक अभिनेता के तौर पर, ज़रा थोड़ा बताइए हमें।
जी जी। मैं, मैं सर का जूनियर हूँ, हम लोग एक ही संस्थान से पढ़े हैं, तो national school of drama Delhi से।
हाँ जी।
तो ये बताने के पीछे दादा ये भी कारण था कि मैं भी विद्वता मुझ में भी है। हाँ नहीं, सही बोला कि आमतौर पे फिल्मी लोगों के बारे में ये धारणा बनी हुई है कि ये कम जानकार होते हैं, और ये सच भी है। हम जो लोग, हम जितने किरदारों के नाम लिए जो UP से गए हैं और सिनेमा में कंट्रीब्यूट किए हैं, तो वो वही लोग थे, बाकी वहाँ थोड़ा ज्ञान का अभाव कई बार दिखता भी है। तो खैर, अटल जी पे क्या पूछी थी आप?
नहीं, मैं यही पूछ रही थी आपका।
हाँ, ड्रामा स्कूल की ट्रेनिंग है। जी जी, मैं, मेरी समस्या मैं भूल जाता हूँ बीच में ही। तो ड्रामा स्कूल की ट्रेनिंग है तो यही काम सीखे हैं, इसी में ज़्यादा समय लगाते हैं। तो कई चीज़ें हैं, वो हमारा जादू का खेला है, हमारी काले रंग के झोला में बहुत आइटम रहता है, कब किसको निकालना है और कितने देर के लिए निकालना है, उसकी ट्रेनिंग होती है।
हाँ।
तो और उस, उस जादू में बहुत लोग सहयोगी होते हैं, वो कैमरामैन, वो एडिटर, वो साउंड वाले, लेखक।
तो अ, अ,
सबसे बड़ा काम तो लेखन का है, असल खेल लेखन का होता है।
जी।
तो कई बार अच्छे लिखे स्क्रिप्ट को हम लोग अच्छा अभिनेता मान बैठते हैं, तो राइटिंग अच्छी होती है। तो मैं भी
उस किरदार को कैसे उतारते हैं अपने अंदर, या क्या रहता है ज़रा विचार? आप वैसे
वो तो साइनिंग अमाउंट आते के साथ किरदार आने लगता है। साइनिंग अमाउंट जैसे बैंक में गिरा, एक एसएमएस आया क्रेडिटेड, वैसे ही कैरेक्टर की सीडिंग हो जाती है। बीज सीडिंग तो, सीड तो चाहिए ना, शुरुआत कहीं तो बीजारोपण, बीज चाहिए, सीडिंग तो सीडिंग तो बैंक अकाउंट से होती है।
बिल्कुल सही। अच्छा।
तो नहीं, ये हंसने के लिए बोला क्योंकि हम सब गंभीर हो गए थे, लग रहा था कुछ बहुत बड़ी बात होने वाली है।
जी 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 जी।
तो नहीं, मैं उसी का पढ़ाई किया हूँ, उस लंबा प्रोसेस है, उसको दो चार शब्दों में बताना मुश्किल है।
बिल्कुल।
अटल जी को सबसे तैयारी करने के पीछे मैं इनके लगभग 30-40 घंटे का यूट्यूब पे जो कुछ भी मौजूद है, उनका पुराना इंटरव्यू, इवन विजय त्रिवेदी जी के साथ एक 24 घंटे का पूरा एपिसोड है, NDTV के लिए ही किया था, तो वो पूरा देखा।
हम्म। जी जी जी।
फिर मैं विजय जी को फ़ोन करके कि ये बनाते हुए आपके क्या अनुभव थे, उन्होंने किताब भी लिखी है, तो जितने लोगों ने किताब लिखा है, इंटरव्यू किया है, बनाया है, लगभग हर किसी से को पढ़ा और पढ़ के कुछ लोगों से बात भी किया। फिर किरदार को आत्मसात करने के दो तीन तरीके हैं, हम प्रयास करते हैं कि हम कैसे करें कि बिल्कुल कैरिकेचर भी ना लगे, इमिटेशन भी ना लगे, कि मिमिक्री मुझे नहीं करना है, और वो प्रभाव भी मिल जाए और मौलिकता दोनों की बची रहे, अटल जी की भी और मेरी भी।
हम्म।
और लेकिन थोड़ा अटल जी जैसा भी लगे, तो है चुनौतीपूर्ण काम।
हम्म।
तो हमने बहुत सारे तरीके अपनाए हैं और जब फिल्म आएगी तभी लोग देख पाएंगे और समझ पाएंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल। नहीं, क्योंकि आप लोगों के अभिनय, निर्देशन, सुरों से ही जो एक आम नागरिक है उसको बहुत सुकून मिलता है। वो अपनी जो परेशानियां दिन की शाम को आकर जब आप देखते हैं तो फिर एक आ, बिल्कुल एक अलग ही दुनिया में चले जाते हैं। Tigmanshu जी, आपसे ये कि जो फिल्म्स के अब देखिए अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं, ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको Pankaj Tripathi की एक्टिंग देखनी है तो आपको बड़े पर्दे पर जाना है, ओटीटी पे भी आप देख लेंगे तमाम। अगर आपका कोई निर्देशन देखना है तो ज़रूरी नहीं कि हमें एक बड़ी फिल्म का ही इंतज़ार करना होगा। क्या बदलाव ये आया है, ज़रा थोड़ा ये बताइए, समझाइए, कितना ये अहम है हमारे फिल्म्स के लिए, हमारे कलाकारों के लिए, निर्देशकों के लिए?
बदलाव तो आप सभी महसूस कर रहे होंगे अपने घरों में।
हम्म।
कोरोना के टाइम में सबसे ज़्यादा कंजम्पशन हुआ ओटीटी, ओटीटी का। तो <clears throat> लेकिन जो फिल्म इंडस्ट्री के लिए, जो हम लोगों का जिससे रोज़ी रोटी चलती है, घर चलता है, हम सब जानते हैं इसको कि already film industry was in some trouble before the OTT came. वो ट्रबल था साउथ की फिल्में, मतलब जो अच्छी थी और हिंदी में डब होके टेलीविज़न में बहुत देखी जा रही थी। हॉलीवुड, हॉलीवुड में अब देखिए कई सालों से, बीस पच्चीस सालों से हॉलीवुड में सब बड़ी बड़ी बिग ब्लॉकबस्टर फिल्म आती है, स्पाइडरमैन और ट्रांसफॉर्मर्स एंड लीजन और पता नहीं क्या क्या, स्पाइडरमैन ये सब, और वो सारी भाषाओं में डब होके आती है हिंदी में, सारी रीजन लगाने। तो बॉक्स ऑफिस में तो मात हम लोग खा रहे थे, हिंदी सिनेमा जूझ रहा था। मैं प्रोड्यूसर्स की बात नहीं करता हूँ, लेकिन हम लोग जैसे टेक्नीशियंस हैं जो रोज़ कुआं खोदो पानी पियो जिनकी हालत है, उनके लिए ओटीटी ने बहुत वेलकमिंग चेंज था वो। और दूसरा ओटीटी में जो फ़ायदा था कि जब फिल्म बनाते हैं आप, फिल्म आपने पाँच दस करोड़ पंद्रह करोड़ जितने भी बनाई, फिर आपको उतना ही पैसा उसको पीएनए में रिलीज करने में लगाना होता था। वो बहुत बड़ा बोझ होता था। बड़ी फिल्में तो कोई उठा लेता था, लेकिन जो छोटी फिल्में हों जिसमें उस तरह के आपके बड़े स्टार्स ना हो, उनको बिकने में बहुत प्रॉब्लम होती थी। शोज नहीं मिलते थे, थिएटर्स नहीं मिलते थे। ग्यारह बजे सुबह का शो दे दिया, दिन में कौन जाएगा देखने। तो उस तरह से सिनेमा बहुत मात खा रहा था
हम्म।
और ओटीटी ने आके इसको थोड़ा सी का, थोड़ी नहीं काफ़ी राहत पहुंचाई है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। विशाल, अगर आपसे जो ये गाना था आपका नाचो नाचो, थोड़ा सा शायद एक समय आ, आ गया है इस कार्यक्रम में कि थोड़ा हम सुरों को भी सुन लें आपके, अगर आप हमारे दर्शकों को कुछ बताएं वो जो गाना जिससे आप बिल्कुल ही फेमस हो गए, हालांकि आप इतने सालों से परिश्रम कर रहे हैं और तमाम फिल्मों में भी आपने गाया है।
जी। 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 नाचो नाचो एक बहुत ही खूबसूरत सा प्रोसेस था। राजामौली साहब एक बहुत ही कमाल के निर्देशक हैं और मुझे ऐसा लगता है हर कलाकार की जो सबसे यूनिक क्वालिटी होती है, जो सबसे अट्रैक्टिव क्वालिटी होती है, वो होती है उसकी क्लैरिटी।
और एक चीज़ जो उनसे मिलकर, उनके समीप रहकर मुझे पता लगा वो ये है कि वो बहुत क्लियर है अपने विजन में कि क्या करना है। हाल यहाँ तक वो गा के भी बताते थे कि इस तरह से गा सकते हैं। गाना तो पंद्रह मिनट में गा दिया था। आ, उससे पहले भी मेरी एक फिल्म आई थी कबीर सिंह, उसका गाना सुन के उन्होंने मुझे बुलाया था किरवानी साहब ने, जिनके लिए हम पहले गा चुके थे। It was a unique experience. और जब हम वो गाना डब कर रहे थे तब तो नहीं पता था कि इतना <laughs> इतना ज़्यादा हल्ला गुल्ला हो जाएगा। दो लाइनें मैं आप सब लोगों के लिए सुना देता हूँ, चलिए। अरे बैल जैसे धूल उड़ा के सींग उठा के तुम भी नाच, बाज जम के ताल ढोल बेटा राजू उड़ के, शेर से भी तेज देखो चल सके ना कोई, अस्तबल में घोड़े जैसे बाग डोर छोड़, मिट्टी जोता रोट मोटा मिर्चा खा के ऐसे नाचो के आजा छोरे के आजा गोरे, सबको गाना है के आजा छोरे नाचो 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 यारा नाचो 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 कच्ची गहरी जैसे खट्टा नाचो।
और आप
<laughs> जी अगले सवाल पे कैसे हुआ गा दूंगा, चलिए। <laughs> चलिए एक हमारा गाना है कैसे हुआ, कबीर सिंह। कमाल है कि अभी हम आ रहे थे तो एक सलोन की दुकान थी, उसमें बाल ना कटा हुआ कबीर सिंह का पोस्टर लगा हुआ था, लिखा हुआ था मेन सलोन। मैंने बोला कमाल है यार, दाढ़ी बढ़ी हुई, बाल बढ़े हुए, कुछ कुछ फिल्मों का असर होता है। कैसे हुआ कि पीछे एक बड़ी खूबसूरत सी कहानी है। हम उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं तो मैं आपको एक बात बताता हूँ। जिस पृष्ठभूमि से हम लोग आए हैं वहाँ पर म्यूज़िक, रोमांस, ये बड़ी खूबसूरत सी चीज़ें हैं। मुझे लगता है कि हालांकि मैं खुद को इसी जनरेशन का मानता हूँ, अब तो मैं तीस साल पार कर चुका हूँ, लेकिन आ, मैं जो सत्रह अठारह साल के लोगों को देखता हूँ मुझे लगता है वो रोमांस कहीं मिसिंग है। तो संदीप जो कि उस फिल्म के डायरेक्टर हैं, वो हैदराबाद से हैं, उन्होंने बोला यार अगर आप पहली बार जीवन में स्कूल में आ, किसी को देखते तो आप कैसे रिएक्ट करते, तो उसका ये रिएक्शन है जो गाना बना कैसे हुआ, मैं आपको सुनाता हूँ। हंसता रहता हूँ तुझसे मिलकर क्यों आजकल, आंखें मेरी हर जगह ढूंढे तुझे बेवजह, ये मैं हूँ या कोई और है मेरी तरह।
कैसे हुआ, सिंग विद मी, कैसे हुआ,
कैसे हुआ।
<laughs> तो ये जो सक्सेस है ये मुझे लगता है उत्तर प्रदेश को जानी चाहिए। सब लोग उत्तर प्रदेश के लिए यार एक बार ताली बजा दो। What a beautiful place to be from.
तो अब पंकज जी फिर आपके पास आते हैं और आपसे ये जानना चाहेंगे कि अब आप आगे का जो राह है अभिनय के क्षेत्र की कैसे देख रहे हैं? ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं और तमाम हमारे अब बड़ी बड़े एक्टर्स की शायद ज़रूरत नहीं पड़ती, ऐसा एक शायद एक समय या दौर आ गया है कि अब हमारे जो तमाम जो ओ टी टी पे सीरियल्स आ रहे हैं वही एक्टर्स जो आपकी एक भूख होती है, तृष्णा होती है अभिनय को देखने की, वो वहीं पे तृप्त हो रही है। या या आपसे भी वही सवाल पूछूंगी, लेकिन पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि अब कैसा लगता है आपको अभिनय के क्षेत्र में क्या बदलाव आए, ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आ गई हैं लोगों के पास और किस तरह से देख रहे हैं रहा?
हाँ जी जी, हम, हम ओ टी टी आने से जैसे सर ने बोला कि ओ टी टी आने के बाद से मामला बहुत डेमोक्रेटिक हुआ है, क्योंकि वो प्रमोशन के खर्चे नहीं है, स्क्रीन की दिक्कत नहीं है कि भाई कितने नंबर ऑफ शो मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे, हर किसी के जेब में है, अपनी सहूलियत से देख लीजिए। तो और कंटेंट अच्छा नहीं है, परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, तो विद इन सेकेंड आप बंद कर दीजिए। यहाँ आना जितना आसान है, यहाँ से जाना भी उतना ही मुश्किल है, क्योंकि यहाँ चौंसठ ट्रेनें रुकती हैं और अट्ठाईस नहीं रुकती हैं। ये मसान का मेरा संवाद था, मुझे याद आ गया। ये ओ टी टी वैसा ही है कि वहाँ जब आसानी से आइए, रुकिए, अच्छा नहीं लगा निकल जाइए। सिनेमा हॉल में पहुँचने के बाद लगता है अरे यार आ गए हैं, पैसे कट गए हैं, तीन घंटे चार घंटे की प्लानिंग करके आया हूँ, तो अच्छा हो ना हो अब एसी का ही आनंद लो।
हम्म।
तो वो यहाँ नहीं है, यहाँ आना भी आसान है, जाना भी आसान है। तो उससे डेमोक्रेटिक तो हुआ ही है मामला।
हम्म कोई हम्म
काफ़ी हर अभिनेता हमारी तरह व्यस्त है, उसके पास काम है, जो अच्छा अभिनेता है, तो उसमें बहुत सारे लड़के पूर्वांचल के हैं, क्योंकि अचानक ओ टी टी आने से पूर्वांचल बेस्ड काम बहुत होने लगा, मसलन मिर्ज़ापुर, तो सब व्यस्त हो गए, सबको काम मिलने लगा।
या हम्म
हमने भी साथ में किया था क्रिमिनल जस्टिस सीजन वन, दादा डायरेक्ट किए थे, मैं एक्टर था उसमें।
जी जी जी। कौन सा किरदार आपको अपना बहुत पसंद है और उसके कुछ डायलॉग सुना दीजिए प्लीज़।
नहीं, अपना तो हलवाई से क्या पूछे कौन मिठाई पसंद है, सब पसंद है।
<laughs> कुछ कुछ भी जो इस समय
कालीन भैया आपको पसंद होगा, मुझे नहीं, कुछ और हो सकता है।
ओ, मुझे नहीं पसंद।
नहीं, वो कालीन भैया में मुझे ज़्यादा अभिनय करना पड़ता है क्योंकि
अच्छा।
मसान।
मसान, मसान छोटा है लेकिन बहुत प्यारा है। वो भी हालांकि काशी के ही किरदार थे, काशी रेलवे स्टेशन पे बैठते हैं और टिकट काटते हैं। और कोई इंसिडेंट है कि उसमें एक, एक सीन, दो ही ढाई तीन सीन थे, एक बंदा आके पूछते बोलते कहाँ जाइबो बाबू, तो बोलता है मिर्ज़ापुर। तो कई लोग बोलते हैं वो क्लिपिंग्स निकाल के कि मिर्ज़ापुर का वहाँ से हो गया था, टिकट कट गई थी। तो मुझे गुंजन सक्सेना पसंद है, Lucknow की कहानी, अनूप सक्सेना जी यहीं के, गुंजन जी के पिताजी, तो वो यहीं के हैं, मिला हूँ, तो यही है।
बिल्कुल, बहुत अच्छी फिल्म थी वो भी, बिल्कुल। हम्म। कुछ, कुछ थोड़ा सा सुना दीजिए आपका कोई डायलॉग जो, आ, जिस तरह से।
क्या मैं सुन नहीं, वो तो पैसे लेते हैं ना उसके लिए, आज तो फ्री में आए हैं,
अच्छा।
रोजी रोटी है वो, उस तो प्रवचन दूंगा, डायलॉग नहीं दूंगा।
कोई कुछ कोई <laughs>
क्योंकि हम एक नया op-, मतलब अपॉर्चुनिटी खोज रहे हैं कि आदत लग जाए तो एक वो भी संवाद। मुझे असल में देखिए दिक्कत क्या है ना कि वहाँ एक कई इम्पैक्ट जो है ना, मैं यहाँ बोलूँगा तो नहीं आएगा, तो उस, उसका असर कम हो जाएगा।
हाँ, हम्म, हाँ,
तो उसके लिए काला झोला चाहिए, सब सेटअप चाहिए,
बिल्कुल,
आहार अभिनय की जरूरत है।
आहार अभिनय की ज़रूरत है, उसमें साउंड डिजाइनर चाहिए।
हाँ, हाँ,
तो आप तक जो पर्दे के थ्रू आता है वो उसका यहाँ हम नहीं कर पाएंगे वैसा।
हाँ, बिल्कुल, मैं समझ गई। न, Tigmanshu जी, आप, अ, से अब ये समझना मैं चाहूँगी कि, अ, जब हम बात कर रहे थे उत्तर प्रदेश के इन्फ्लुएंस की बात कर रहे थे, जैसे बरेली के बाज़ार में या फिर खाई के पान बनारस वाला, तो जो ये अब ये और ये लेन देन शब्दों का सिर्फ उत्तर प्रदेश नहीं, जिस तरह से विशाल से बात कर रही थी, वो छठ का बहुत उनका गाना इतना वायरल हो गया, तो जो ये हमारा रीजनल आवागमन है भाषाओं का, बोलियों का, हमारे व्यवहार का, क्या ये अब और बढ़ गया है? फिल्मों के लिए तो मजबूती आई जैसे ओटीटी में, लेकिन जो ये हमारा रीजनल टच है वापस और मजबूत हुआ है।
नहीं, बहुत ही इंटरेस्टिंग बात आपने की पूछी है। चक्कर क्या ये शुरू से था। अगर आप हिंदुस्तान की इतनी बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म देख लेना स्टार्ट से, गंगा जमुना को उठा के दीजिए आप, story was by Dilip Kumar, हाँ, वह वजाहत मिर्जा साहब ने लिखी थी फिल्म। शोले, लगान, इन सब की लैंग्वेज अवधी है, सब पिक्चरों की। उससे आप बच ही नहीं सकते। अगर आपको कहीं भी एक रूटेड फिल्म को जन्म देना है जो नॉर्थ में सेट हो, आपको अवधी पे ही आना पड़ेगा। तो ये शुरू से रहा है। और उसी तरह के जो सिंबल्स हैं गानों में, जैसे आप कह रहे हैं झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में या खाई के पान बनारस वाला, ये, ये, ये इसका एक हमारे टोटल हिंदुस्तान की सोशल कॉन्शियसनेस में इसका असर पड़ता है।
हम्म।
सबको समझ में आता है, गुरु गा, गा, पान है तो बनारसे का होगा और कहीं का हो।
<laughs> बिल्कुल।
तो ये तो शुरुआत से ही है।
हाँ, हाँ। और जो ये एफर्ट्स हुए थे कि एक उत्तर प्रदेश में भी फिल्म सिटी बने या हब बने, अ, उसका फ्यूचर क्या देखते हैं? पहले आप बताइए पंकज, फिर मैं इनसे बात करूँ।
नहीं, ये डायरेक्टर हैं तो ये मेरे से ज़्यादा फ्यूचर देखें।
पहले आप चलिए, आप Tigmanshu, आप बताइए।
हाँ, फिल्म सिटी का ये अच्छी, बहुत बढ़िया है बने और ये तो अच्छा है। हम तो मुंबई में जब शुरुआत में गए थे, आठ दस साल काम नहीं मिल रहे थे, तो हमें अक्सर लगता था कि यार बहुत दूर हैं घर से, बहुत दूर हैं, काश कि <laughs> फिल्म इंडस्ट्री भोपाल में कहीं होती ताकि सेंट्रल इंडिया की सब कोई अपने घर जल्दी पहुंच जाए।
हाँ, हाँ, बीच में।
तब तीज त्यौहार में जाने का मन करता था ना, और तो ये नहीं अच्छा है, हर स्टेट में बने, यहाँ बने।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
ऑलरेडी फिल्मों का माहौल तो बहुत बढ़िया हो गया है। आप गोरखपुर, बनारस, Lucknow तो हब के रूप में बन ही गए हैं।
हम्म। हम्म।
आज हमारी यूनिट में दस वैनिटी वैन लगती है, दसों यहीं की हैं, Lucknow की, अब बॉम्बे से नहीं आती हैं।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो लोग भी यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, पब्लिक ट्रेंड हो रही है, तो तो अच्छा है।
हम्म। तिग्मांशु जी, आप तो और भी एक्सपैंड कर सकते हैं, क्योंकि अब दक्षिण भारत की फिल्मों से बहुत एक कंपटीशन मिल रहा था और ये भी था कि उनको ही कॉपी किया जा रहा है, लेकिन ये अच्छा है अपने आप में कि फिल्म हमारी अच्छी करें, लेकिन आपके जहन में वही सवाल जो
ये एक्चुअली बहुत पहले हो जाना चाहिए था, <clears throat> बहुत पहले हो जाना चाहिए था, क्योंकि हम हिंदी सिनेमा बना रहे हैं और क्योंकि हिंदी सिनेमा जो जिस तरह से हिस्टोरिकली रहा कि बम्बई में बना, तो जो पैसा लगाने वाले, जो प्रोजेक्ट को ग्रीन लिट करने वाले लोग हैं,
हम्म।
वो UP के नहीं थे, जिसकी वजह से हमारे अगर Lucknow में या इलाहाबाद में कहीं भी फिल्म इंडस्ट्री पहले से होती तो इतना अच्छा लिटरेचर हिंदी का है, कहाँ इस्तेमाल हुआ हिंदी फिल्मों में?
हाँ
भगवती चरण वर्मा की चित्रलेखा उठा लीजिए, एक दो तीन पिक्चरें हैं जो बनी हैं, या प्रेमचंद जी की गोदान बनी या गबन बनी,
बनी।
हम्म।
कहाँ? और अमृतलाल नागर ने भी, प्रेमचंद जी, अमृतलाल नागर सब सब आए लिखने के लिए फिल्में, लेकिन सब भाग गए क्योंकि उनको रास ही नहीं आया वो।
हम्म।
अब अगर वही चीज़ यहाँ होती, उत्तर प्रदेश में होती, तो आप सोचिए हिंदी सिनेमा अपने आप में बहुत रिच सिनेमा होता, अपनी हेरिटेज से जुड़ा हुआ होता।
हम्म।
वो मिसिंग हो गया, कंप्लीटली मिसिंग हो गया।
बिल्कुल। हम्म।
वो बहुत बड़ी ट्रेजेडी है ये।
चलिए, बिल्कुल, जो आपने अंत में हमारी विरासत की, संस्कृत सांस्कृतिक विरासत की बात की, तो अब कार्यक्रम को अंत करने से पहले विशाल की एक ख़ास पेशकश है, तो वो सुनाते हैं अपने दर्शकों को। तो विशाल, आ, ब, ब, मेरे ख्याल से मुझे कहा जा रहा है ऑडियंस सवाल ले लें, फिर हम उससे अंत कर सकते हैं।
देखिए, हाँ।
जी।
एक सवाल मेरे पास है पंकज जी आपके लिए। अभी यहाँ पर मिर्ज़ापुर की सांसद आई थी अनुप्रिया जी, और उन्होंने कहा मेरा एक शिकवा रहेगा, मेरा मिर्ज़ापुर ऐसा नहीं है जैसा कि ओटीटी में दिखाया जा रहा है।
अनुप्रिया जी, हाँ। हम्म हम्म
ये सही कह रहे हैं आप, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि बनाने वाले यहाँ के नहीं हैं।
हाँ, हम्म, हाँ,
यही तो मैं बोल रहा था, मिर्जापुर बिल्कुल ऐसा नहीं है, मैंने देखा मिर्जापुर,
हम्म।
करेक्ट।
बहुत गलत बात।
मिर्जापुर तो कजरी का उद्गम है वहाँ से, कजरी गायकी की। मैहर जो है वो क्लासिकल संगीत का अपने आप में स्थान है। अलाउद्दीन साहब से लेकर रविशंकर जी से लेकर कौन देवी थी, अन्नपूर्णा देवी जी। तो ये बॉम्बे में बैठे लोग नहीं जानते हैं। मैंने बोला था कि अगर बिगिनिंग में बात हुई थी तो मैं ऐसे ही राइटर से सीरीज बनते हुए हंसते हुए बोला कि अरे भले इसका नाम गाजीपुर रख देते, चाहे वो आजमगढ़, तो भी समझ में आता कि अपराध उधर ज़्यादा है, मिर्ज़ापुर में अपराध नहीं है, मधुरता ज़्यादा है, पर वो फिक्शनल नाम है। ऐसा नहीं है कि कहीं वो सीरीज ये बात का प्रमाणित नहीं करता है कि ये कहानी रियल कहानी है या रियल से इंस्पायर्ड भी है। तो आपको उनको लगा कि नहीं यार ये नाम थोड़ा, इस नाम में बात है, तो वो तो मेकर्स का होता है।
बट बम, उसमें बम तो ऐसे हमने बहुत देखा है बम हम, लेकिन इस तरह से बम ऐसे थोड़ी होता है, लगता है कि फैक्ट्री खुली हुई है, ऐसे तो कहीं भी नहीं होता।
इलाहाबाद, हाँ हाँ, तो अतिशयोक्ति कर भी देते हैं ना।
Tigmanshu माइक को
हाँ।
लेकिन ये क्योंकि अभी तिग्मांशु जी ने अवधी की बात की और ये जो मनई बैठे हैं ये हैं उन्नाव के, हम ठहरी अयोध्या, हम जानी थे तू अवधी बोले जाना तो, तो गाय देओ अवधी माँ।
जी जी, हम बहुत बढ़िया अवधि बोल सके। अवधि में गाई तो पूरा बनाए पड़ी, साढ़े नौ मिनट का है।
हाँ।
हाँ, वो, वो वही खास पेशकश है, तो उसी से ही अंत करेंगे
हाँ।
देखिए, इस पेशकश के लिए मुझे जूते उतारने पड़ेंगे।
कार्यक्रम को। जी,
मुझे
हम भी उतार लें क्या?
नहीं नहीं बिल्कुल गा हम रहे हैं, आपको उतारने की क्या जरूरत।
ठीक है।
एक बार गलती से कहीं हम गा रहे थे, जूते पहने हुए थे, तो बोले अबे तुम तो मिश्रा हो, <laughs> तुम तो उतारो। <laughs> ये गाना हमने बनाया, ये कहना तो बहुत ही गलत होगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि किसी भी इंडिविजुअल में या किसी इंसान में इतनी क्षमता होती है कि खुद कुछ कर सके। कोई करवा देता है, एक वक्त होता है जिस वक्त तक ऊपर वाला मेहरबान होता है, फिर आप उसके याद कर करके करते रहते हैं। ये एक रात बन गया। मैं रामायण को गीत में कहना चाह रहा था, मुझे ऐसा लगता है कि लोगों तक वक्त आते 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 ये गाथा अगर पहुंचे गीत के माध्यम से, तो और इस सेलिब्रेटेड गाथा को और शायद लोग अपने दिल से सेलिब्रेट कर सकें। तो जहाँ जहाँ से याद है मैं सुना देता हूँ। तो शुरुआत है कि राम जी पैदा हुए तो क्या हुआ। राम रूप लिए माँ कौशल्या की कोख में आए स्वयं नारायण, शुरू हुई लो रामायण। हम्म, शुरू हुई लो रामायण।
इसमें एक बंद है जहां पर कहा जाता है कि पुण्य प्रतापी राजा दशरथ के कुल में जन्मे, ओ बैकुंठ उतरा हो जैसे दशरथ के आंगन में, ओ महादेव गौरी से बोले, महादेव गौरी से ये भगवान आए हैं अयोध्या, दिए जलाओ मंगल गाओ, राम आए हैं अयोध्या। अब राम जी थोड़े बड़े हुए तो क्या हुआ? ज्ञान लिया और वचन दिया के जब तक देह में प्राण रहेगा, ज्ञान लिया और वचन दिया के जब तक देह में प्राण रहेगा, न्याय रहेगा धर्म रहेगा, उस पलड़े में राम रहेगा। गुरु का लेके आदेश, राम चले हैं मिथिला देश। अब मिथिला गए हैं, मिथिला में क्या हुआ? वहां पे सब गा रहे हैं लोग मिथिला में कि अवध से आए जनकपुर राम देखो, हो गया है जनकपुर ये धाम देखो। अब माँ सीता और श्री राम की ब्याह का एक बंद है इसमें छोटा सा कि एक दरस में मोह लिया रे, हो गई मैं तो तेरी सियारे, एक दरस में मोह लिया रे, हो गई मैं तो तेरी सियारे। जैसे विष्णु लक्ष्मी की जोड़ी, जैसे शिव के हाथ में हो गौरी, वैसे ही मैं आज से हूँ तेरा, वैसे ही तू आज से है मेरी। भर हूँ मांगना कर हूँ देरी, फूल बिछाओ तारे सजाओ, फूल बिछाओ तारे सजाओ, सिया राम आए हैं अयोध्या। दिए जलाओ मंगल गाओ, राम आए हैं अयोध्या। अब मैं आपको उसका वो पार्ट सुनाता हूँ जब श्री राम ने, काफी लंबा है, अंत में जब रावण का वध कर दिया तो क्या हुआ कि विभीषण कहते हैं राम के चरणों में आके प्रभु श्री राम के कि अब तो आपने वध कर दिया, अब तो लंका आपकी है चौदह सालों बाद, अब इस लंका के राजा बनिए। तो श्री राम से विभीषण कह रहे हैं कि राम जी कहते हैं विभीषण से, विभीषण और इनके बीच का संदर्भ है कि चर चरणों में आके बोले विभीषण, चरणों में आके बोले विभीषण, खत्म हुआ बनवास है भगवन, तार दो हमको बन के राजन। श्री राम कहते हैं सौंप दिया लो जाने दो हमको, लंका अब तुमरी कर्म भूमि, कितने बरस से राह तकत है, कितने बरस से राह तकत हैं, हमरे लिए हमरी जन्मभूमि, हमरे लिए हमरी जन्मभूमि, लखन सिया हनुमान के संग संग, लखन सिया हनुमान के संग भगवान आए हैं अयोध्या। दिए जलाओ मंगल गाओ, राम आए हैं अयोध्या। सियावर रामचंद्र की।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद इसके इस <laughs>
बहुत बहुत शुक्रिया। <laughs> ये बहुत लंबा है, कहाँ से क्या गाऊं ये बड़ा मुश्किल है।
हाँ हाँ जी।
लिखे भी खुद ही स्वयं ही है।
नहीं, ये लिखा है एक बिहार के हमारे मित्र हैं, उनका नाम है कौशल किशोर और ढाका के रहने वाले हैं। बहुत कम लोग जानते हैं ढाका मुजफ्फरपुर के पास एक, हाँ, बिहार में भी एक ढाका है और कमाल का ढाका है वो।
हाँ, बिहार में भी एक ढाका है।
वहाँ से हैं और उन्होंने लिखा है और मुझे लगता है हमने नहीं बनाया, ये हम सबकी मन की श्रद्धा है जो सब साथ इकट्ठा होते हैं और किसी चीज़ में अगर बिलीव करते हैं तो कुछ ऐसा बन जाता है। इस साल अवधि बनेगा। देखिए, उन्नाव में अवधि बोली जाती है, अयोध्या में अवधि बोली जाती है और ये इस बार अवधि में आएगा, ये मेरा वादा है।
चलिए, और इसी वादे पे बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, आप जुड़े, समय निकाला जुड़ने के लिए।
<laughs> बहुत शुक्रिया।
नमस्ते।